Students, welcome worksheet number 63 and we are going to do constructions part 3 जो एक्चुअली क्लास नाइन्थ में आप पहली बार करोगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग कंस्ट्रक्शन है। देखो आपके सामने क्या प्रॉब्लम है कि आपको एक ऐसा triangle कंस्ट्रक्ट करना है जिसमें एक बेस दिया है आपको, यानी नीचे वाली लाइन सेगमेंट आपको गिवन होगी बेस, और एक base angle दिया होगा। तो जो लाइन सेगमेंट आप नीचे लोगे उसके साथ एक एंगल भी होगा, वो हमेशा बेस में होगा, इसलिए लिखा गया है बेस और base angle और sum of other two sides. यानी कि इस triangle के अंदर आपको एक साइड तो गिवन है, बाकी दो साइड्स का सम गिवन होगा। यानी कि सपोज आपको गिवन होगा कि दो साइड्स का सम, अ, 12 है, तो अब 12 तो कई तरीके से हो सकता है, आप एट प्लस फोर भी हो सकता है, सिक्स प्लस सिक्स भी हो सकता है, सेवन प्लस फाइव भी हो सकता है। तो हम किस तरीके से दो साइड्स लें, ये सब अलग-अलग हो सकती हैं। लेकिन अब इस तरीके से आप ये देखोगे कि एक ही, उम, तरीका रहेगा। अगर आप इन दो चीज़ों को फिक्स कर दोगे तो एक पर्टिकुलर आंसर ही हो सकता है, बहुत सारे आंसर नहीं होंगे इसके। मतलब कंस्ट्रक्शन आपकी एक जैसी होगी, सब बच्चे अलग-अलग नहीं बना सकते, कोई एक यूनिक आंसर ही होगा। ठीक है, तो अगर उसका base angle और बेस फिक्स कर दिया जाए तो सम ऑफ टू साइड्स आपकी 12 आए, उसके लिए एक यूनिक तरीका रहेगा। तो अब इसको स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले बेस जो गिवन होगा उसको नीचे ड्रॉ कर दोगे, इसको बना दोगे। फिर बी पॉइंट से आप अपना एक एंगल बनाओगे, वो एंगल आपको गिवन होगा जितना भी होगा, ये एक्स बी सी, इस पे यहाँ नाम दे दोगे एक्स, तो ये बी एक्स रे बनेगा और वो एंगल आप उतना ही कंस्ट्रक्ट करोगे, 60 डिग्री, 75 डिग्री, 90 डिग्री, जो भी आपको गिवन हो। उसके बाद इस पॉइंट से आप सी पे मिला दोगे। ठीक है, तो ये जब आपका पॉइंट मिल जाएगा तो हमें इतना पोर्शन मिल गया बी डी सी। ठीक है, अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, ये जो आपका डी पॉइंट है, देखो सबसे पहले आपने बी सी बनाया, फिर बी एक्स बनाया, उसके बाद यहाँ पे कट करा डी पॉइंट, वो डी पॉइंट उतना ही लोगे जितना सम ऑफ साइड्स आपको गिवन है। ठीक है, ये आपका बी सी हुआ और फिर अब आप इसको सी डी से ज्वाइन कर दोगे। ठीक है, इतना हो गया। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको एक एंगल बनाना है डी सी वाई, ये डी सी वाई आपका इक्वल होना चाहिए बी डी सी के, यानी दो एंगल्स इक्वल होने चाहिए, इन दोनों को इक्वल एंगल्स बनाओ। ऐसा आपने क्लास 6 में किया हुआ है, मेजर करके ये एंगल जितना है, ये आपका एंगल जितना भी आएगा उतना ही एंगल यहाँ पे चूज करके एक ऐसे रे बनाओगे। ठीक है, ये तुम्हारी सी वाई पे जाएगा। जब ये दो एंगल्स इक्वल हो जाएंगे तो आपका वो पर्टिकुलर triangle बन जाएगा। अब कैसे, आप बोलोगे मैम कैसे बनेगा बताइए, आप कन्विंस नहीं हो रहे, तो देखो यहाँ पे क्या है, अगर आप triangle ए सी डी लेते हो, ए सी डी के अंदर आपने ये देखा ए सी डी और ए डी सी आपके कंस्ट्रक्शन से इक्वल बने, ये एंगल और ये एंगल आपने दोनों बराबर बनाए। जब ये दो एंगल्स बराबर बने हैं तो उनके अपोजिट साइड्स भी आपकी बराबर हो गई। ठीक है, अगर ये दो साइड्स बराबर हो गई तो हम लिख सकते हैं A B is equal to B D minus A D. ये जो आपका ए बी है, दिस ए बी, इसको हम लिख सकते हैं बी डी इस पूरी बी डी में से इसको माइनस कर देंगे तो ए बी आ जाएगा, है ना। तो अब यहाँ पर आप लिखिए A B is equal to B D minus C, A D को रिप्लेस कर दीजिए, ए डी आपका ए सी के बराबर है, इससे रिप्लेस कर दो। फिर आप ए सी को उधर ले आओ तो इसका हो गया A B plus A C equal to B D. ये क्लियर हो गया। इससे ये प्रूव हो रहा है कि आपने जैसे चाहा था वैसा बन गया। नहीं समझ आया कोई दिक्कत नहीं है, अभी मैं और समझाऊंगी दोबारा से। ये देखो, जैसे ये क्वेश्चन आपको करना है, एक ट्रायंगल बनाना है जिसमें बी सी आपको base angle दिया है, ठीक है, उसके ऊपर फिर आपको 75 डिग्री का एंगल बना दिया। अभी आपको एक्चुअल कंस्ट्रक्शन से बनाना है, डी से नाप के नहीं बनाना है। आपको जैसे पिछली वर्कशीट्स में बताया गया 75 वैसे आप बनाओगे, क्योंकि यहाँ आपके मार्क्स करते ठीक से नहीं बनाओ तो। उसके बाद इन दोनों का आपको अदर टू साइड्स का सम दिया है, तो यहाँ बी से लेके आप कट करोगे एक आर्क 13 सेंटीमीटर की लेंथ जितना, ये डी पॉइंट होगा। फिर डी को सी से मिला दोगे, ठीक है, तो आपका इतना ट्रायंगल बन गया। ये साइड आपको दी हुई है, ये 75 आपने बनाया कंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंगली, ये 13 सेंटीमीटर हो गया। ये देखो ये base angle था, इतना आपने करके ये आपकी ये रेज आ रही थी, ये डी पॉइंट इतना कर दिया। अब आपको नेक्स्ट ये करना है कि आप एक डीसी को इस तरीके से ज्वाइन करो कि angle D C Y B D C के बराबर बने, डी सी वाई बी, यानी ये बोल रहा है यहाँ से एक ऐसी लाइन ड्रॉ करो जिससे ये एंगल और ये एंगल दोनों बराबर हो जाए। अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये थोड़ा सा टफ रहेगा, मैं आपको कंस्ट्रक्शन करके दिखाऊंगी अभी। इतना पोर्शन करने के बाद जब आपका इतना बन जाए, ये स्टेप इतने ही रखो। अब आप सी डी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ। सी डी का परपेंडिकुलर कैसे बनेगा, सी पे रख के एक आर्क इधर एक आर्क इधर, फिर प्रकार को यहाँ रखोगे, एक आर्क इधर एक आर्क इधर, ऐसे करके आपकी जो लाइन बनेगी, ये जो पॉइंट आएगा इसको इससे मिला देना, तो ये तुम्हारा ए बी सी बनेगा। ये आपको ज़्यादा इजी रहेगा। मैं आपको एक्सप्लेन करके भी बताती हूँ कि कैसे ये क्लियर है और कैसे इसमें ठीक कंस्ट्रक्शन होती है। तो हम इन क्वेश्चंस को लेते हैं और अभी हम इसको ड्रॉ करते हैं।
बच्चों, हमें पहला क्वेश्चन जो दिया है वो ये दिया है, construct a right triangle A B C, जिसमें एंगल बी 90 है, ए बी और ए सी आपके 10 सेंटीमीटर है और बी सी 6 सेंटीमीटर है। तो इसको ड्रॉ करने के लिए हम एक रफ डायग्राम पहले बनाएंगे। आप देख रहे हो कि ये रफ डायग्राम मैंने ड्रॉ करके रखा है। ए बी सी इस तरीके से बनेगा। कोई भी कंस्ट्रक्शन करने से पहले हमें रफ डायग्राम बनाना होता है और बी सी 6 सेंटीमीटर है। इस तरह के क्वेश्चंस करने में जहाँ पे addition of two sides given हो ना आपको, तो आप अपने कॉपी के बिल्कुल बॉटम पेज पे एकदम नीचे आप लाइन सेगमेंट ड्रॉ करो। जैसे मैंने यहाँ पे बीसी आपको दिख रहा होगा, बीसी मैंने ड्रॉ करके रखा है 6 सेंटीमीटर। या आप सब बच्चों को पता ही है, मैं अपनी सब वीडियोस में बता रही हूँ कि हम कैसे स्केल पे देखते हैं 6 सेंटीमीटर को। आप देख रहे हो कि हमें यहाँ से देखना है, ज़ीरो वाली जगह से लेके 6 तक देखना है। ये सब बच्चों को अब क्लियर है, है ना। ये वाला मिस्टेक मैंने नोटिस किया है कि बच्चे एक से बनाते हैं, वो अब मेरी वीडियो देखने वाला एक भी बच्चा ये मिस्टेक नहीं करेगा। I am pointing it all the time. Okay, so B C six centimetre हो गया हमारा। अब हमें बनाना है, आप देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, बी को 90 डिग्री ड्रॉ करना है। तो लास्ट वर्कशीट में हमने 90 डिग्री ड्रॉ किया था। अगर किसी बच्चे को नहीं समझ आया हो तो अब वो दोबारा भी देख सकता है कैसे 90 डिग्री ड्रॉ करना है। तो आप इसको बी को लोगे और यहाँ पे कन्वीनियंट रेडियस से जो भी आपको सही लगता है उतने उस हिसाब से आपने ऐसे बना दिया। फिर इसको बिना चेंज करे जितना आपने लिया था, पहला वाला 60 डिग्री होता है, उससे अगला वाला 120 डिग्री होता है, उन दोनों के बीच वाली जो जगह होती है वो 90 डिग्री होती है। तो ये लेके आप इसको 90 बना दोगे। और आपको पता भी है कि 90 डिग्री क्या होता है, एकदम स्ट्रेट जो होता है वो आपका 90 डिग्री होता है। और ऐसे करके आप लंबी सी लाइन बनाओगे इस तरीके से, पूरा फुल बना लीजिए और इसको आप नाम दे दीजिए बी एक्स। देख रहे हो हमने क्या किया, इसको बी एक्स रे हमने ड्रॉ कर दी। इस तरह से एक हमने बना दिया है। ये हम किरण बना देते हैं, इसको रे को हिंदी में बोलते हैं किरण। अब आप देख रहे हो कि ये जो यहाँ पे पॉइंट लेना है वो हमें सम लेना है टेन सेंटीमीटर का। तो स्केल पे यहाँ से लेके दस सेंटीमीटर का लंबा आप उसको अपने कंपास को ओपन करोगे। तो ये मैंने दो पॉइंट्स मार्क कर रखे, जैसे मैंने तुम्हें बताया कि मैं हमेशा ऐसे पॉइंट्स लगा लेती हूँ, इससे हमारे हिलने के चांसेस कम होते हैं। कि जैसे आप स्केल को करते समय आप हिल-, हिला लेते हो बहुत बार, तो तुम दो पॉइंट्स अगर ऐसे मार्क कर लोगे तो ये बिल्कुल सही मेजरमेंट का होता है। अब आपने क्या करना है, बी से लेके जो आपको distance A B A C का दिया ना वो मार्क करना है टेन सेंटीमीटर का, और फिर आपको यहाँ पे लिख देना है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। और इसको करके फिर आपका जब टेन सेंटीमीटर हो गया, ये जो पॉइंट है आपका, इसको आप सी से मिला दीजिए। तो ये आपने जो फुल लेंथ ली थी वो आपने ऊपर उसको मेजर कर लिया है, ये इस तरीके से आपने मिला दिया। और इस पॉइंट को हमने नाम दिया सी डी। अब मैं तुम्हें अपने तरीके से बता रही हूँ कि मैं इसको कैसे चाहती हूँ आप ऐसे बनाओ, ये इजी रहेगा और दो कंस्ट्रक्शन में आपका काम आता है। ये जो सी डी है हम इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे या लंब समद्विभाजक बनाएंगे। क्या बनाएंगे? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और हिंदी मीडियम बच्चे उसको लंब समद्विभाजक बोलते हैं। अपने कंपास को पूरा टाइट करके आधे से आधा ओपन कर लो अंदाजे से, और दोनों जगह इसको आप मार्क लगा दीजिए। जैसे ये लगा हमारा, हमने एक ये आर्क लगाया और एक ये आर्क लगाया। अब इसके बाद दूसरी जगह अपना कंपास लीजिए और ये आर्क लगाइए और यहाँ से आर्क लगाइए। अगर हमारा आर्क हिल गया है तो हम इसको दूसरी साइड वाला जैसे कम बना था ये हो गया। अब आपको अच्छे तरीके से नज़र आ रहा है कि वो पॉइंट कौन सा है। एक ये पॉइंट है आपका और एक दूसरा वाला ये वाला पॉइंट है, ठीक है, ये है, ठीक है। इससे कंफ्यूज नहीं होना है, इसको हम हटा देंगे या रबर से इरेज कर देंगे। तो ये दो पॉइंट्स को हम आपस में मिला देंगे। सो अपने पेज को हिलाकर जो आपको सही लगता है ऐसे करके आपने इसको यूं करके डॉट डॉट करके आप ऐसे करके बना दीजिए लाइन। ये देख लो मैंने डॉटेड लाइन करके आगे बनाया, ठीक है। तो ये जो तुम्हारा बना ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना है। इसने बीडी को जिस जगह पर टच किया वो ये पॉइंट है।
इस पॉइंट पे टच किया, ये पॉइंट आपका ए होगा, इसको मार्क कर दो ए। ठीक है, हमने क्या किया, सी डी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया लंब समद्विभाजक, उसके लिए हमने सी पॉइंट पे रख के एक आर्क यहाँ और एक आर्क यहाँ लगाया। ठीक है, उसके बाद बिना हिलाए, क्योंकि आपको उसको चेंज नहीं करना, एक ऊपर लगाया और एक नीचे की तरफ लगाया, जहां पर ये दोनों मीट कर रहे हैं वो तुम्हारी लाइन सेगमेंट को ज्वाइन करने पर ये तुम्हारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर या लंब समद्विभाजक बन गया। ठीक है, तो ये जो पॉइंट है ये ए है। अब आप इसको ए को सी से ज्वाइन कर दीजिए, तो ये जो आपने बनाया ये ए बी सी अब फुल ट्राइंगल बन गया। ठीक है, अब आप इसको चेक करो कि A B plus A C क्या टेन सेंटीमीटर आ रहा है, जो कि हमारे क्वेश्चन में आस्क था। देखो इसको हम बोल सकते हैं कि वही ये चीज़ आएगी, कैसे आएगी देखो बच्चों, यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि ए सी और ए डी दोनों इक्वल है, क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर जो भी पॉइंट लाई करता है, कोई भी आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हो, अगर आपने किसी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया तो उसमें जो भी पॉइंट लाई करते हैं वो सब पॉइंट बराबर दूरी पर होते हैं इन दोनों पॉइंट से, ये पता है ना आपको, और वो 90 भी होता है, ये सबको पता है ना। तो उस हिसाब से जो ए पॉइंट है वो इसके ऊपर आ रहा है, तो ये ए सी डिस्टेंस और आपका ए डी डिस्टेंस बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं कि हमारे को इस कंस्ट्रक्शन से ये पता चला कि A C is equal to A D, A C और ए डी दोनों बराबर हैं, और ए बी को हम क्या लिख सकते हैं, ए बी किसके इक्वल है, B D minus A D, B D में से ए डी सब्ट्रैक्ट करो, ये जो ए बी लेंथ है आपकी, ए बी लेंथ ये किसके इक्वल है, पूरी फुल बी डी में से ए डी माइनस किया उसके इक्वल है। तो अब आप यहाँ पर A B is equal to B D, अब ए डी आपका किसके इक्वल आया, ए डी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है, तो हमने इसको चेंज कर दिया इसमें। ठीक है, अब आप इस इक्वेशन में इसको इधर ले आइए, तो ये बन जाएगा A B plus A C equal to B D, और बी डी हमने कितना ड्रॉ किया था, टेन सेंटीमीटर है ना, ये जो हमने फर्स्ट आर्क लिया था बी डी का, ये हमने टेन सेंटीमीटर ड्रॉ किया था, ये लिखा है ना टेन सेंटीमीटर। तो अब हमारे पास ये रिक्वायर्ड चीज़ आ गई A B plus A C equal to ten centimetre, जो हमें निकालनी थी। ठीक है, और आपकी वर्कशीट में क्या दिया हुआ है, डी ओ ई की वर्कशीट में, कि आपको ये दो एंगल्स इक्वल बनाने हैं, ये दिया है ना। तो अगर आप ये बोलते हो कि ये दो साइड्स बराबर है, ए डी अगर ए सी के बराबर है तो ए डी के अपोजिट एंगल कौन सा है बच्चों, इसके अपोजिट एंगल ये हो गया, ये वाला पोर्शन, ठीक है, और ए सी के अपोजिट कौन सा एंगल हो गया, ये हो गया, तो ये दोनों इक्वल हो गए। तो आपकी वर्कशीट में जो चीज़ दी है वो वैसी ही दी है, है ना। अगर तुम उसको कंपास से बराबर बनाने की कोशिशें करोगे तो वो थोड़ा टफ प्रोसीजर है। ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना बहुत आसान है, लंब समद्विभाजक तुमने पिछली वर्कशीट्स में भी बनाया, ठीक है। तो इस तरीके से तुम्हारा ये कंस्ट्रक्शन ईजी हो जाएगा और ये तुम्हारी कंस्ट्रक्शन ऐसे कंप्लीट होती है। अब हमारा अगला क्वेश्चन है construct triangle P Q R in which Q R is equal to seven centimetre, angle Q is seventy five और पी क्यू और पी आर का टोटल है थर्टीन सेंटीमीटर। तो इसको ड्रॉ करने के लिए हमने ये मेजरमेंट्स यहाँ लिख दिए। अगर हम इसका रफ डायग्राम शो करेंगे, रफ डायग्राम बनाना चाहेंगे पी क्यू आर का, तो हम देखते हैं कि क्यू आर हम नीचे लेंगे और पी यहाँ क्यू पे आपको सेवेंटी फाइव डिग्री एंगल बनाना है, ठीक है, और क्यू आर आपका होगा सेवन सेंटीमीटर। हमें base angle वही बनाना चाहिए, इसी साइड को हमें नीचे लेना चाहिए और इस पे एंगल क्यू सेवेंटी फाइव बनाना है। तो आप देख रहे हो कि क्यू आर सेवन सेंटीमीटर मैंने ड्रॉ कर रखा है, ठीक है, और इसके ऊपर अब हमें सेवेंटी फाइव डिग्री एंगल बनाना है, सेवेंटी फाइव बनाना है, तो ठीक है सेवेंटी फाइव हम बनाएंगे। एक अपने कंपास को जो भी आपको जितना अच्छा लगे, जितना बड़ा जितना छोटा आपको अच्छा लगता है उतना आप इसको ओपन करके उतनी त्रिज्या उतने रेडियस के हिसाब से आप इसको ऐसे करके मार्क कर लोगे। उसके बाद बिना चेंज करे कंपास को हिलाना नहीं है, जितना आपने यहाँ पे कर दिया है उसी के हिसाब से पहला वाला कट हुआ सिक्सटी डिग्री, ये आप देख रहे हो पहला वाला कट हुआ सिक्सटी डिग्री, और फिर सिक्सटी पे रख के जो अगला वाला कट होगा ये वन ट्वेंटी डिग्री होगा, ठीक है। ये देखो ये सिक्सटी, ये वन ट्वेंटी और दोनों के बीच में जो कट लगाया वो हमारा नाइन्टी डिग्री, और उसको हमने स्केल से ऐसे डॉट डॉट करके बना दिया, ठीक है, ताकि हमें नाइन्टी पता चल जाए। अब ये जो पॉइंट है वो आपका नाइन्टी डिग्री है, ठीक है, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से और इस पॉइंट से ये सिक्सटी डिग्री आएगा। नाइन्टी और सिक्सटी के बीच में आपका सेवेंटी फाइव होता है। अब चाहो तो आप इसको चेंज कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे, बड़ा छोटा। तो आपने ऐसे करके एक आर्क लगाया और फिर इस पॉइंट से बिना चेंज किए एक आर्क लगाया। ये दोनों जहां पर कट होंगे इस पॉइंट को आप आगे कंबाइन कर दोगे, ठीक है। तो अब हम इसको आगे ड्रॉ कर देंगे। तो ये आपको बड़ी लंबी सी लाइन बनानी है। ये आपका सेवेंटी फाइव डिग्री का बन गया और यहाँ साथ साथ में लिख दो सेवेंटी फाइव डिग्री और इसको लिख दो क्यू एक्स, ठीक है। हो सकता है ये हमें और लंबा बनाना पड़े तो बहुत लंबी बना लीजिए, क्योंकि हमें लेंथ आगे चाहिए। इसी पे हमें डी पॉइंट कट करना है जिसका टोटल हो थर्टीन सेंटीमीटर। सो स्केल पे अपने कंपास को ओपन करें, इस कंपास लेंथ को इतना ओपन करो कि थर्टीन सेंटीमीटर हो जाए, यानी इधर से लेके थर्टीन तक का। तो ये मैंने यहाँ पे स्केल पे मार्क कर रखा है ऐसे पॉइंट्स, ये देखिए ये मैंने मार्क कर रखा है दो पॉइंट्स को, ये मेरा थर्टीन सेंटीमीटर के इक्वल है। अब इसको क्यू पर रखकर, क्यू पर रखकर ऐसे आर्क लगाना है इस तरीके से। तो ये जो पॉइंट मिला इसको नाम दे दो डी, और ये आपका हुआ है थर्टीन सेंटीमीटर। यहाँ पे लिख दो सुंदर सुंदर थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। अभी तक देखो जितना मैंने कंस्ट्रक्शन किया साथ साथ लेबलिंग करी है, क्यू आर लिखा, सेवन सेंटीमीटर लिखा, यहाँ पे सेवेंटी फाइव डिग्री, देखो ये सब नजर आ रहा है कि सिक्सटी का पॉइंट था, वन ट्वेंटी का था, नाइन्टी बनाया, फिर नाइन्टी के बाद बच्चे ने नाइन्टी सिक्सटी के बीच में बनाया तो सेवेंटी फाइव बना। अच्छे से सारे आर्क्स नजर आ रहे हैं। अब आपको क्या करना है, ये थर्टीन सेंटीमीटर से बिल्कुल जैसे पिछली कंस्ट्रक्शन की थी आर और डी को ज्वाइन कर देना है। इसको आप स्केल से ऐसे करके ज्वाइन कर दीजिए।
अब जो ये आर डी है, इसका हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर या लंब समद्विभाजक बनाने के लिए मुझे ऊपर नीचे दोनों जगह अपने आर्क लगाने ठीक है? तो मैंने अपना दूसरा कंपास ले लिया। ये थोड़ा ढीला है, इसलिए कि हमारा आर्क हिलना नहीं चाहिए, नहीं तो वो अच्छा नहीं बनेगा। ठीक है? ऐसे लेकर हमने इसको ऊपर नीचे, आप देख लो आधे से ज़्यादा मैंने खोला है है ना? ये जितनी भी इसकी लेंथ है, उससे मैंने हाफ से ज़्यादा ओपन करके एक इधर आर्क लगा दिया। ठीक है? काफ़ी बड़ा अच्छा सा लगा दो, एक इधर लगा दिया। अब इसको बिना चेंज करे, चेंज नहीं होना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट कौन सा लोगे तुम? डी पॉइंट, क्योंकि आर डी का बना रहे हो तो एक पॉइंट are से लोगे, एक पॉइंट डी से लोगे, और ऐसे करके आप इसको ऊपर नीचे दोनों जगह जो पहले वाले आर्क बनाए थे उस पर कट होने चाहिए। ठीक है? तो आप ये देख रहे हो ये पॉइंट हमें मिल गया। इन दोनों पॉइंट को मार्क कर लो, एक पॉइंट इधर आया और एक पॉइंट इधर आया, इसको अच्छा डॉटेड उससे मार्क कर लीजिए। अब आपको इसको स्केल से ज्वाइन करना है। इन दोनों पॉइंट्स को हमने स्केल से, अब इसको डॉटेड लाइन से ज्वाइन करेंगे ताकि अच्छे से पता चले कि भाई ये हमने यहाँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर या लंब समद्विभाजक बनाया था। ये जो पॉइंट यहाँ पर आपकी जो पहली वाली लाइन है क्यू डी, उसके साथ में उस पर मिल रहा है, उसको हम क्या नाम देंगे? पी नाम देंगे। ये आपका पी पॉइंट है। ठीक है, इसको हमने पेन से लिखा था तो पेन से कर देते हैं। अब इसको पी पॉइंट को यहाँ पे आर से मिला दो तो ये तुम्हारा पी क्यू आर triangle बन जाएगा। ठीक है, अब ये कैसे पता चलेगा कि पी क्यू आर triangle हमारा बना है? इसके लिए हम रीजंस देख सकते हैं कि हमारे क्या रीज़न है। देखो, सबसे पहली बात तो ये है, आपको ये पता है कि जब हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया तो ये पी आर लेंथ और पी डी लेंथ दोनों बराबर है। पी आर आपका पी डी के बराबर होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे कोई भी लाइन होती है वो बराबर होती है। जैसा अभी पीछे में हमने बताया था, ये पॉइंट पी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे आ रहा है, लंब समद्विभाजक पे समान दूरी होती है। कोई भी पॉइंट लोगे दोनों बिंदु से समान दूरी होती है। यहाँ लोगे तो ये सब समान दूरी पर होते हैं, है ना। अब अगर पी आर और पी डी बराबर है और आप ये लो, ये वाला लो इसमें, तो इसमें पी क्यू पॉइंट जो है, अगर मैं पी क्यू लिखना चाहूँ तो पी क्यू किसके बराबर होगा? पी क्यू होगा Q D minus P D. इस क्यू डी में से पूरी फुल लेंथ में से पी डी को घटा देंगे तो हमें पी क्यू मिलेगा। ठीक है, अब आप ये देखिए, तो हम ये जो क्यू डी वाली जो है इसको ऐसे लिख के जो पी डी है, पी डी को हम चेंज कर देते हैं पी आर में, क्योंकि पी डी पी आर के बराबर आप यहाँ पी आर लिख दो। अब इसको इधर लेके आ जाओ तो आपका क्या बन गया, P Q plus P R is equal to Q D. और क्यू डी कितना था आपका, कितना हमने बनाया था, हमने बनाया था थर्टीन सेंटीमीटर। इससे प्रूव होता है कि ये जो लाइन सेगमेंट है इन दोनों का एडिशन, इसका और इसका थर्टीन सेंटीमीटर है।
ठीक है, तो हमने ऐसे ट्रायंगल्स बनाए हैं जहाँ पे हमें अलग अलग लेंथ नहीं पता थी, उनका एडिशन पता था। ठीक है, और आपके उसमें क्या बता रखा है वर्कशीट में कि ये दोनों एंगल्स आपको बराबर बनाने हैं। ये ऑटोमेटिकली बराबर हो गए, क्यों? जैसे अभी मैंने पिछली कंस्ट्रक्शन में बताया कि ये लाइन और ये लाइन दो बराबर हैं। एक ट्रायंगल में अगर दो लाइंस बराबर होती हैं तो उनके अपोजिट एंगल, इसके अपोजिट एंगल क्या है, इसके अपोजिट आइए ये एंगल है, ठीक है, और इस लाइन सेगमेंट के अपोजिट एंगल क्या है, ये ये, ठीक है। तो इस रेखाखंड के अपोजिट ये कोण है और इस रेखाखंड के अपोजिट ये कोण है, ये दोनों कोण बराबर हो गए, तो वो दोनों चीजें हो रही है ना इसमें। तो ये ज्यादा आसान है कि हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर या लंब समद्विभाजक बनाएं। ये आपको अगले प्रकार के जो हम प्रश्न करेंगे ना उसमें भी यही तरीका रहेगा। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। देख रहे हो कितना अच्छा बना है ये कंपस से, कितना सुंदर लग रहा है। ऐसी तुम्हारी दिखनी चाहिए कंस्ट्रक्शन। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, तीन मार्क का ये आता है और पाँच मार्क का दो कंस्ट्रक्शंस आती है पेपर में हर साल, एक इस तरह की आती है और एक और हम अभी करेंगे। तीन कंस्ट्रक्शन हम टोटल इस चैप्टर में सीखने वाले हैं। ठीक है बच्चों, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, कमेंट्स करो कि तुम्हें कैसा लगा। हम फिर मिलते हैं बच्चों। Okay children, take care, bye bye.